गुट मोर्निंग एवरिवन दोस्तों आज है सेप्टेंबर 12 ट्वैल 2023 और हम लोग करेंगे दा हिंदु न्यूस परपर के अनलसिस मेरे नाम भी सितेंदर चोधरी और आज हम लोग कौन-कौन से टोपिक करने वाले हैं पहला जो एक छोटा सो टोपिक है वो रहने वाला है CBI के बारे में और Supreme Court के बारे में CBI के कुछ provisions के बारे में Supreme Court ने कुछ बड़ी ही एक interesting observation यहां पर की है इस टोपिक आप जो है corruption से भी जोड़ के देख सकते हो जो corruption senior level पे होता है जो government officials होते हैं जो senior IS officer होते हैं EPS officer होते हैं उनको जो है corruption से कैसे deal किया जाए वो इस article के बारे में बात करेंगे इस अब GS paper 2 और GS paper 3 दोनों से cover कर सकते हो GS paper 3 में you know very well के हमें जो internal security के बारे में पढ़ना होता है हमारी जो investigation agencies होती है उनके बारे में पढ़ना होता है और CBI हमारी एक बहुत ही important investigation agency है थोड़ा सा हम लोग CBI के history के बारे में बात करेंगे और CBI कौन-कौन से cases को ले सकता है investigation करने के लिए वो थोड़ा हम लोग यहाँ पर देखने वाले है उसके लावा India, West Asia, Europe corridor बहुत important topic है mains के perspective से इसे हम लोग बड़ा अच्छे से detail में देखेंगे इन यह corridor क्या है यह क्यूं हुआ है कैसे बना है इसका route क्या है इसके implications क्या क्या हो सकती है challenges क्या है बहुत important topic है for the mains perspective मतलब आज का सबसी important topic actually यही है उसलब ग्रीशम लोग के बारे में बात करें economy के एक छोटी सी term होती है हलांकि हमें कोई economist तो बनना नहीं है लेकि थोड़ा सा ग्रीशम लोग के बारे में हमें हलका साइडिया होना चाहिए होता क्या है कैसे काम करता है और present scenario में यह news में क्यों है वह तो रहाम लोग यहां पर देखेंगे वैसे तो interesting है लेकिन बहुत ज़दा deep आपको जानने की requirement नहीं है क्योंकि इस तरह के जो laws होते हैं वो जादा तर जो economy का जिनको optional होता है students का उनके लिए होता है उसलब चाइना के फोल के बारे में बात करेंगे चाइना की economy लगता डाउन जा रही है GDP लगता डाउन जा रही है उसका reason क्या हो सकता है उसके implications क्या क्या हो सकते है वो थोड़ा हम लोग यहां पर देखने वाले हैं आज के editorial वाले section से चलिए दिए बढ़ते हैं सिधा पहले topic पे पहले topic से पहले एक थोड़ा साब को हम बता दू हमारे प्रियास program के बारे में अगर आप जोइन करना चाहते है तो WhatsApp नमबर यहां पर दिया हुआ है यह प्रियास program हमारा answer writing के बारे में हैं अगर आप answer writing करना चाहते हैं सीखना चाहते हैं तो definitely इस program से सीख सकते हो अगर आप one-to-one mentorship लेना चाहते हैं आप उनी preparation को एक step आगे लेके जाना चाहते हैं तो mentorship program को definitely join करें same WhatsApp नमबर आपके यहां पर दिया हुआ है mentorship program में आपको interview guidance भी मिल जाती है और आपक accessories, classes, notes, current affairs, daily quiz वगरा सब रहता है उसमें CSAT, essay वगरा सब include होता है तो आप यह कर सकते हैं और Saturday को हमारा current affair का program होता है जिसमें पूरे week का current affair हम लोग prelims और remains दोनों perspective से cover करते हैं आप मेरी class को join कर सकते हो यह QR code दिया हुआ है आप इसे scan करके class join कर सकते हो उसके लावा SC1000 अगर इस code को apply करते हो तो 1000 रुपीज का discount आपको extra मिल जाता है चलिए दिए बढ़ते हैं पहले topic पे CBI does not require permission to probe pre 2014 cases 2 इसकी मैं आपको समरी बता देता हूं समरी जो है वो है इसके बारे में section 6a of dspe act जो डेली special police establishment act है जिसके अंदर में CBI काम करती है इसके अंदर एक section हुआ करता था उस section का नाम था section 6a ये section क्या कहता था ये section कहता था कि भाया जो senior officers होते हैं government officers बहुत senior जैसे joint secretary या इससे उपर वाले अगर ये correction case में पाए जाते हैं तो CBI इनके खिलाफ inquiry नहीं कर सकता ये जो officers होते हैं joint secretary या इससे उपर वाले इनको immunity मिली हुई है चीक है ये कहता था section 6a of dspe act अब ये मामला गया court में court में court में ये मामला गया 2014 में court है सिधा सिधा कहा कि भाया ये section 6a वो हमारे fundamental rights article 14 का सिधा सिधा सा violation है इसलिए ये implement नहीं होगा ये 2014 के अंदर verdict आया था इसका मतलब जो joint secretary से उपर के officers हैं उनके खिलाफ सीबाई कारवाई कर सकती है without any permission चलिए जी ठीक है 2014 में आया अब एक officer थे जिनके उपर एक corruptional case था और वो case था 2009 का मामला फिर से court में गया इन officer कहना है कि साब क्योंकि यह verdict 2014 में आया था और मेरा case 2009 का है इसलिए CBI मेरे खिराव कारवाई नहीं कर सकती तो court ने कल yesterday ये कहा कि भाईया ये जो हम लोग ने 2014 में verdict दिया है न ये prior permission वाला जो provision यहाँ पे था वो actually retrospective तरीके से वो implement होगा मतलब ऐसा नहीं है कि 2014 ये उसके बाद वाले case होंगे नहीं भाईया 2014 से पहले वाले case भी CBI inquiry कर सकती है without any permission ये कहा है court ने और वो जो साब थे 2009 जिनको पर corruption चार्जी जी लगा था उनके खिलाव CBI कारवाई कर सकती है ये जो है पूरा मामला यहाँ पे बनता है इससे ज़्यादा आपका ऐसाज जानने की requirement नहीं है फिर बाद में अब ज़्यादा articles में और sections के अंदर जानने की requirement नहीं होती है क्योंकि हमें लोग का paper तो देना नहीं है simple से example देना होता है exam के लिए अगर exam में corruption के regarding कोई question आता है corruption के reasons, role of the court, role of the government, about corruption तो उसमें आप यह example के तोर पे दे सकते हो special section 6a के बारे में आपसे ऐससे question नहीं आता है ठीक है, हाँ, CBI के बारे में भी questions आ सकता है, journey of CBI, CBI के अंदर जो reforms हुए है CBI की powers जो time to time change होती रहती है, उसके कंदर कुछ नए provisions set होते रहते हैं, वहाँ से भी question आ सकता है वहाँ पे भी आप इसको add कर सकते हो, section 6a को mention कर सकते हो, तो इस तरह के जो चीज़े होते हैं, वह सिर्फ mention करने के काम आती है elaborate नहीं करना है आपको बहुत जाद exams में, इसलिए थोड़ी information sufficient होती है अगर CBI की बारे बात करें, तो वैसे तो बहुत परानी संस्ता है, जब world war 2 की बात करें, जब चल रहा था तो इंडिया के नदर जो British officers हुआ करते थे, वह या वो बहुत धढ़ले से corruption क्या करते थे बहुत ज़ादा corruption क्या करते थे, वही है मैं I.S.I.E.T.S. officers और British officers की बात कर रहा हूँ Civil services के अंदर काफी corruption हो गया था, उसको tackle करने के लिए, फिर जो है, Britishers ने कुछ step यहाँ पे लिए और 1943 के अंदर एक ordinance पास किया गया, और CBI की जो है, एक तरह से स्थापना की गई, उन corruption cases को रोगने के लिए फिर 1946 में एक Delhi Special Police Establishment Act बनाया गया, आज भी CBI इसी के अंदर में काम करती है Delhi Special Police Establishment Act 1946 आपने याद रखना है CBI जो है, जितनी पावर होती है CBI की वो इसी एक्ट से डिराइव करती है CBI, छी के जी, चलिए Government of India की एक बहुत main investigation agency है, जादा तर जो CBI case हैं, वो corruption वाले cases को handle करती है हलागि CBI दूसरे cases भी handle कर सकती है, लेकिन जो primary purpose है, वो corruption वाला है और किसके under supervision में काम करती है CBI, CBC, Central Vigilance Commission और कौन-कौन से matter को handle करती है, Prevention of the Corruption Act 1988 ये थोड़ी सी आपको legal सी चीज़े हैं, याद रखनी है exam के लिए, mains में और claims दून में आपको काम आएगा अब कौन-कौन से cases होते हैं, जो CBI handle कर सकती है Anti-corruption crimes, जैसे मैंने आपको बता दिया, जो prevention of corruption act के अंदर में आते हैं वो सब चीज़े आप definitely यहाँ पर कर सकते हो जो government employees होते हैं, बेसिकली, चाहिए वो central government के हो जो public sector undertakings होती है, corporate bodies होती है अगर कोई corruption करता है, तो CBI के पास सेधा case जाता है economy crimes जो होते हैं, जैसे fake Indian currencies बगारा कोई बनाता है, distribute करता है bank fraud बगारा होते हैं, cyber crimes होते हैं, वो सब CBI handle कर सकता है कुछ special crimes भी जो है, यहाँ पर handle किया जा सकते हैं, जो IPC के अंडर में आते हैं वो भी किये जा सकते हैं, कुछ state governments भी कई बार CBI से request करती है किसी case को investigate करने के लिए, हाला कि CBI central agency है बट state government भी कई बार request कर सकती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है जैसे टर्रिजम का case हुआ, bomb blast हुआ, kidnappings गरा हुई, जैसे तमिलाडो में पिछले दिनो एक bomb blast हुआ था, तमिलाडो की सरकार ने CBI को request किया था उस case को handle करने के लिए, हाला कि बाद में वो case भी है, NIA के पास चला गया बट ऐसा होता है, सू मोटो case, CBI कई बार अपने आप ही किसी चीज़ की investigation कर सकती है, especially union territory के अंदर में तो यह कुछ चीज़ होते हैं, हाला कि कुछ case ऐसे भी होते हैं, जो Supreme Court CBI को special swap देता है, investigate करने के लिए, तो वो case भी चले जा सकते हैं हाला कि जब Supreme Court CBI को कहता है न, किसी case को investigate करने के लिए तो किसी state की requirement नहीं होती है, government की हाला कि अगर normal cases देखा जाए, तो state government की requirement होती है CBI को ठीक है, तो यह कुछ चीज़े होती है, हाँ, यहाँ पे एक extra note आपको दे देता हूँ जो NIA होते है हमारा National Investigation Agency, इसको किसी state government की permission की requirement नहीं होती है यह NIA जो जाधा तर जो है वो terrorism वाले cases को जाधा तर handle करता है, ठीक है, तो यह खुड़ा सा CBI के बारे में इस शुर्ड हैव समाइडिया, चलिए जी आगे बढ़ते हैं, launch of West Asia economy corridor, is a historic step, ऐसा मोधी जी ने कहा हलांकि इसका जो main topic है वो दोसरा है, हलका सब को idea दे देता हूँ क्या हुआ, इंडिया, West Asia जिसमें especially Saudi Arabia और Europe, इन तीनों ने corridor बनाया है इसे कहा जाता है economy corridor भी आप इसको कह सकते हो, इसमें Saudi Arabia की बहुत जबरदस्त एक involvement यहाँ पे हुई है पिछले time जब जो Saudi Prince है महुमद बिन सल्मान, महुमद MBS भी कहा जाता है इनको, जब इनोंने इंडिया में विजिट किया था, तो इनोंने कहा था कि हम लोग 100 billion dollar invest करेंगे इंडिया में 100 billion dollar, यह कोई 10-5 billion dollar की billion की बात नहीं करते हैं कभी भी, यह हमेशा 500 billion, 100 billion ऐसे बात करते हैं तो इनोंने 100 billion dollar की बात कही थी, जिसमें से 50 billion dollar वो साओधी की तरफ से आएंगे और बाकी बचा हुआ पैसा जो है वो इंडिया या private companies इधर से आएगा तो इंडिया साओधी अरेबिया के relation बहुत अच्छे जा रहे हैं, जिसमें आप defense, energy, security, education, technology वगरा इन सब में हम लोगों ने invest करना है और मोदीची ने कहा है कि अभी साओधी अरेबिया is one of the most important strategic partner of India तो धीरे-धीरे साओधी अरेबिया हमारा सिर्फ economic partner ही नहीं, एक strategic partner भी बनता चला जा रहा है तो यह 50 billion dollar के मैं आपको बताया, तो वो अलग-अलग हुआ है, जादा तर यह जो पैसा जाएगा न, वो refinery field में जाएगा क्योंकि साओधी से हम लोग petroleum करते हैं, इंडिया की जो refinery industry हो वैसे ही बहुत important है और world known है, बहुत जादा advance है हमारी refinery industry तो अर्माको जो साओधी की सबसे बड़ी company है, ANOC, इंडिया कुछ company होंगी, reliance वगरा, उनके साथ deal करके हम लोग यह सब करेंगे 100 billion dollar का total investment करना है, 40 billion dollar जो है वो private investment गरगबर आएगा, उसके अलावा इंडिया GCC के बीच में एक free trade agreement भी हो सकता है future में, उसके लिए भी discussions यहां पर शुरू हो गई है अपार्ट फ्रूम टेट defense, anti-terror cooperation वगरा भी हम लोग साओधी के साथ करेंगे उसके लाव कुछ private companies वगरा के बीच में कुछ ना कुछ यहां पर होगा उसके लाव हमारा जो National Institute of Technology है, NIT और जो Saline Water Conservation Corporation है, साओधी अरेबिया का इनके बीच में भी कुछ deal हुआ है, वो ज्यादा deal के बीच में जाने की requirement नहीं होती है, exam के perspective से, नाम थोड़ा बहुत पता होना चाहिए, हलका फुलक objective पता होना चाहिए, exam में काम आ जाता है यह जो साओधी अरेबिया के साथ हम लोग कर रहे हैं, यह एक बड़ी डील का पार्ट है, और वो जो बड़ी डील है उसका नाम है इंडिया Middle East Europe Economic Corridor आप यह map देख लीजिए, आपको idea खुद पता चल जाएगा, इदर हमारा भरत आ गया, यह हमारा Arabian Sea है अभी हम लोग क्या करते हैं, देखें, यहाँ पे है स्वेज कनाल, राइट, अगर आपका Europe जाना है यह Middle East से कुछ पेट्रोलिम अगरा मंगवाना है, तो हमारा जनली रूट क्या रहता है, हम लोग Red Sea से होते हैं, स्वेज कनाल को क्रोज करते हैं और यहाँ से हम लोग Europe के एकसेस करते हैं, युजरी तो यही रहता है, लेकिन अभी इसका Alternative हम लोग ढूंड रहे हैं Alternative हो सकता है, इंडिया Middle East Economic, Europe Economic Corridor, इसमें हम लोग क्या करेंगे, हम लोग भारत से क्या करेंगे Arabian Sea के दुरू हम लोग शीप लेके जाएंगे, यहाँ तक, उसके बाद हम लोग साओधी Arabian में क्या बनाएंगे एक बड़ी ही Fast Speed, High Speed एक Railway Line बिचाएंगे, उस Railway Line से हम लोग यहाँ पर जाएंगे, इसराइल की तरफ, जोडन इसराइल से होते हुए फिर हम लोग Mediterranean Sea से फिर से Ships में जाएंगे, और Italy और आगे जर्मनी उदरा कहीं जाना आप जा सकते हो तो यह एक नया कोरिडूर बनाने की कोशिश की जा रही है, जो की Arabian Sea के दौरा हम लोग connect करने वाले हैं, Middle East के साथ और यॉरोप के साथ यह एक कोरिडूर की बात चल लेते हैं, बहुत important कोरिडूर है, इसका रूट भी आपको पता होना चाहिए, इसकी objectives उगरा, सब आपको पता होना चाहिए, mains में सीधा सीधा question यहां से आता है में objective तो क्या है, वही है, connecting across India, West Asia and Europe, जिसमें कुछ railway network होंगे, कुछ shipping roads होंगे, यह किस-किस के बीच में deal हुई है, यह डूली है, हमारे, of course, इंडिया के बीच में, US President आये थे जब उन्होंने भी किया, साथी रेवे के Crown Prince मौबस भी सलमान आये, यॉरोप कमिशन के जो प्र route क्यों पड़ी, जब हमारे पास already Red Sea वाला route है, स्वेज कनाल वाला route है, तो हमें नए route की requirement क्यों हुई, क्या कान इसका हो सकता है, देखिए इसका न कहीं कान हो सकते हैं, इसका एक जो reason है, वो यह हो सकता है, कि जो European countries हैं, including America गरामान चलें, तो वो जो BRI है, Belt and Road Initiative जो है कोशिश कर रहे हैं, एक तो बात यह है, तो इसलिए हमें इसकी जोरत पड़ी, एक तो आप यह कह सकते हो, इंडिया और साओधी अरेविया के बीच में लगातार cooperation बढ़ रहा है, पेट्रोलियम वगरा, इंडिया growing economy है, emerging economy है, आने वाले 10-20-30 सालों में, हमारी जो पेट्र Middle East के लिए, पाकिस्तान के उपर depend किया करता था, हमेशा से ही, कोगि पाकिस्तान की जो strategy location है, वो Middle East को काफी influence करती है, लेकिन अमेरिका और इंडिया के जिस तरह से relation अच्छे हो रहे हैं, तो अमेरिका भी पाकिस्तान की जो veto है, मतलब पाकिस्तान की जो power है, Middle East के अंदर, तो यहां से एक बहुत बढ़िया तरीका वो हो सकता है, है ना, उसके लिए अरब countries के अंतर इंडिया की engagement, अमेरिका की engagement, खासका UAE, साओधी अरेविया, वो एक नए तरीके से बढ़ रही है, क्योंकि पहले साओधी अरेविया इरान के बीच में issues चला करते थे तो foreign policy कुछ होर हुआ करती थी, अब क्योंकि Saudi Arabia और इरान के relation ठीक हो रहे हैं, तो अब यहां पर defense की बजाए economy cooperation जादा हो रहा है, और इंडिया ने तो हमेशा ही सही एक historical role play किया है, Middle East के साथ, तो उसको हम लोग definitely यहां पर revive कर सकते हैं, और चाइना जो infrastructure develop करता है, बीर आई हो गारा, व ecological destruction भी करती हैं, लेकिन जो यह इंडिया Middle East के साथ, योरप के साथ मिलके बना रहा है, वो peaceful purpose के लिए बना रहा है, हमारा कोई उसमें hidden agenda नहीं है, जैसे चाइना के hidden agendas होते हैं, तो उसकी वज़े से, उसके लावा Africa, US और European Union की जो एक corridor है, उसको भी definitely help करेगा, तो यह हो जाते हैं, तो यह चीज़ी आप थोड़ा सा यहाँ पर देख सकते हो, क्या क्या होगा हम लोग लोग लोड़ी देख लिया है, USA, इंडिया की काफिर सदी involvement यहाँ पर रहेगी, Saudi Arabia, UAE अंदर वो सब यहाँ पर है, इवन इसराइल की भी यहाँ पर involvement होई है, उसकी वज़ BRI को टकर देने के लिए गया था, लेकिन यह जो नया कोड़ोर बना है, वो G7 का जो PGI है, उसकी एक extension भी हो सकती है, और यह जो स्वेज कनल वाला रोट है, इसको हम लोग बाइपास करेंगे, यह तो मैंने कोड़ी बता ही दिया है, लेकिन हाँ चीज इतनी आसान नहीं होती क्यों एक तो इसकी जो official timeline है, कब तक यह बनके तयार होगा, कौन-कौन सी company को contract मिलेगा, कितना पैसा इसके अंदर आएगा, वो अभी तक कुछ भी disclose नहीं किया गया है, मतलब हवाई बाते हो रही है, ground के ओपर जब होगा तब होगा, अभी तक पैसा कुछ कुछ कहा नहीं किस तरह से railway line को आप shipping line के साथ connect करोगे, कौन-कौन सी ports होगी, उसके बारे में भी थोड़ा weight करना की जुरूरत है, हलाकि अगर हम लोग global implications की बात करें, तो अमेरिका क्योंकि यहाँ पर काफ़े ज़दा interest इसके अंदर ले रहा है, तो अमेरिका की जो hegemony है, अमेरिका की ज वो definitely होगी, जो चाइना का belt and road initiative है, वो उसके लिए alternative हो सकता है, जिस तरह से अमेरिका, यॉरप और चाइना के बीच में trade war चल रहा है, तो उसको यह counter definitely कर सकता है, तो काफी अच्छा सा topic है, prelims के लिए तो थोड़ा कम है, लेकिन mains के लिए बहुत जादा important है, वो थोड़ा यहाँ पर देख सकते हो, चलिए जी, एक और topic थोड़ा सा कर देते हैं, why simultaneous elections would militiate against federalism, अब इसमें ना थोड़ी आप table देखिए, प्रोपोजल तो यही है न, प्रोपोजल यह है कि जब 2024 के election होंगे, प्राइम मिनिस्टर के लिए, उसी समय कुछ states के अंदर भी election होने वाले हैं, कुछ states जैसे आंधरा, अरुनाचल, ओडिसा, सिक्किम, इन चार states में भी election होंगे, अब माना यह जा रहा है कि यह 2014-24 में जो election होंगे, तो हम क्यों ना state के अंदर जो CM के election होते हैं, state assembly election, वो भी कहीं नहीं जो पंचायत elections होते हैं, जिला परीशित के election होते हैं, तो देश में एक ही time पे सारे election करवा दिये जाएं, simultaneous election, अभी जैसा होता है, वैसा नहीं होना चाहिए, आज सेंटर का election है, चार महीने बाद खलाने state का, चार महीने बाद दूसरे state का, तीसरे state का, वो नहीं ह होना चाहिए, तो यह proposal आया है, अब यह proposal तो ठीक है, आ गया, इसके पर debate, discussions बहुत सारी हो रही है, हम लोग इसके पहले बारे में बात किया भी है, simultaneous election के positive points क्या है, negative points क्या है, अलड़ी हम लोग लास्ट वी की topic को दो बार कर चुके हैं, लेकिन सवाल यह उठता है, कि अगर करनाटका, 47 month, cut down करना पड़ेगा, क्योंकि करनाटका में अगर logically देखें, अभी थोड़े समय पहले election हुए थे, पिछले साल, अगर हम एक साथ election करवाते हैं, तो 47 month का tenure को cut down करना पड़ेगा, मेघाले में 45 month, गुजरात में 42 month, उत्रकंड में 33 month, बिहार में 17 month, cut down आपको कर करना पड़ेगा, तो क्या ही आप cut down कर सकते हो, और क्या करना चाहिए, इसका अंसर है नहीं, क्योंकि अगर आप किसी state के अंदर या तो president rule लगाते हो, या elections को cut down करते हो, तो यह पूरी के पुरा constitutional, जो हमारा provisions है, जो federalism की जो पुरी spirit house के against में चला जाता है, तो भही आप ऐ क्यों करोगे, तो यह practical possible नहीं नजर आ रहा है, और इवन अगर आप 2019 के लिए भी करते हो, 29 के लिए भी करते हो, तब भी बहुत सारे state का tenure cut down करना पड़ेगा, जो 2024 छोड़िये, यह तो बहुत नजदिक आ गया, 2029 के लिए आपको cut down करना पड़ेगा, बहुत सारे state assembly के terms को तो क्या यह possible है, अब उसके बारे में debate discussion चल रही है, कुछ लोग कह रहा है, नहीं है, कुछ लोग कह रहा है, जो बहुत important जो argument दिया जाता है, इन सब के लिए, वो दिया जाता है, भीया, cost, लगबक 8000 करोड रुपे जो है, सरकार election commission 5 साल में खर्च करता है, elections पे, different elections में, 8000 क्रोड, कुछ लोगों कहना है, कि भीया, 8000 क्रोड इतने बड़े देश के लिए कोई बड़ी बात नहीं है, अगर आप democracy की spirit को alive रख रहे हो, elections करवा रहे हो, 8000 क्रोड तो nothing, it is even less than $1 billion, फिर भी, कुछ लोगा कहना है, कि अगर हम लोग simultaneous election करवाएंगे, तो ये cut, ये cost आध ही हो जाएगी, 4000 क्रोड के आसपास हो जाएगी, लेकिन फिर argument आता है, कि हम लोग cost के ओपर इतना focus क्यों कर रहे हैं, कहीं न कहीं ऐसा माना जा रहा है, कि ये जो पैसा है, वो waste है, अरे भाई, election करवाने में जो पैसा लग रहा है, वो waste नहीं है, आप इसको waste के तरह क्यों treat कर रहे हो, elections के टाइम में जो पैसा लगता है न, वो बहुत important होता है, उसका काफी economic significance होता है, transport service पे पैसा खर्चा होता है, transportation को अच्छा किया जाता है, तो ये बाद में भी benefit देता है, printing, media, infrastructure, जो 8000 क्रोड पे खर्चा होता है, वो फाल तो नहीं है, उसका बहुत positive impact भी होता है, transport, printing, media वगारा के उपर, आप इस factor को क्यों ignore कर रहे हो, तो ये भी यहांसे सवाल पोचा गया है, उसके अलावा, कितने सारे MPs, MLAs, पंचायत, जीला परिसद, कितने सारे member हम लोग, जो है, elect करते हैं, तो क्या सभी को एक साथ elect किया जाना चाहिए, में कि सब के है, जीला परिसद का मुद्दालग होता है, state का मुद्दालग होता है, center का मुद्दालग होता है, अगर आप एक साथ election कराएंगे तो सारे कि सारे issue एक साथ मर्ज हो जाएंगे, और जब issues मर्ज हो जाएंगे, तो voter confused हो जाएगा उसके जो quality of vote है, वो कम हो जाएगी, और यह federal यही जो है वो बताया गया है कि यह सब चीज़े नहीं होनी चाहिए फैडरलिजम एक हमारा बेसिक स्ट्रक्चर भी है और फैडरलिजम को हर हालत में जितने लेवल पर इंडिया में एक्जिस्ट करता है उसको प्रोटेक्ट भी किया जाना चाहिए तो यह जो साइमर्टेनिस इलेक्शन वन नेशन वन इलेक्शन की बात हो रही है सुनने में ठीक लगता है लेकिन प्रैक्टिकली और कॉंस्ट्यूशनल वाइस भी जो है यह सजेस्ट नहीं किया जा रहा है तो यह थोड़ी सी चीज़ आप यहां पर देख सकते हैं चलिए जी ग्रीशम लोग वट है गुड मनी जब एकोनमी के अंदर कोई बैड मनी होती है उसकी सप्लाई धीरे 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 कम हो जाती है और वो सिस्टम से खतम हो जाती है जो गुड मनी होती है वो धीरे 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 लोग उसका एकसेप्ट करने लगते हैं और बैड मनी खतम होने के साथ साथ लोग गुड मनी मार्किट में रह जाती है अब सवाल यह उठता है कि बैड मनी क्या है गुड मनी क्या है उसके लिए आपका मैं छोटा सा एक एक्जामपल देता हूँ देखिए पहले क्या होता था राजा महराजाओं के टाइम में बहुत पहले क्या होता था जो है गोल्ड कोईन्स बना करते थे है ना या सिल्वर कोईन बना करते थे गोल्ड कोईन और सिल्वर कोईन के एक वैल्यू हुआ करते थी इस आजकल भी तो कोईन बनते हैं आजकल एक रुपे का कोईन है माल या दो रुपे का कोईन है इसकी बेक वैल्यू है जितनी उसके उपर वैल्यू लिखी होती है दो रुपे उतनी ही उसकी वैल्यू होती है सरकार चाहे तो इसके उपर जो है दस रुपे भी लिख सकती है इसके 10 रुपे की value हो जाएगी अगर चाहे government तो इसके उपर 100 रुपे भी लिख सकते है इसके 100 रुपे value हो जाएगी जबकि इसके अंदर जो metal use हुआ है वो change नहीं हुआ है सिर्फ इसके उपर जो value लिखी गई है वो change हो गई है इसका मतलब यह जो coin है आज कल हम लोग use करते हैं इसकी कोई intrinsic value नहीं है मतलब इसकी metal की कोई value नहीं है metal तो एक रुपे का 50 पैसे का 25 पैसे का होगा maximum लेकिन value कितनी है 100 रुपे पहले जो gold coin, silver coin बनते थे इनकी एक intrinsic value हुआ करती थी है ना intrinsic value हुआ करती थी मतलब यह खुद भी तो gold है ना अगर आप इसको melt कर दोगे तब भी इसकी value उतनी ही रहेगी अगर melt नहीं करोगे तब भी value उतनी ही रहेगी तो इसे intrinsic कहते हैं अब क्या हुआ धीरे धीरे gold और silver coin को जो है copper coin में convert हो गया उच राजा महराव जोने copper coin बनाना शुरू कर दिया लेकिन उन्होंने कहा कि भी इसकी value उतनी ही रहेगी मतलब माल लो एक gold coin से आप क्या करते थे gold coin से आप 100 kg wheat purchase कर सकते थे पहले gold coin या silver coin से राजा ने क्या किया उन्हेंने कहा कि नहीं नहीं हम लोग copper coin बनाएंगे और उस copper coin को कहा कि इससे भी आप 100 kg wheat purchase कर सकते हो इसका मतलब यह हुआ कि जो copper coin है इसकी कोई intrinsic value तो है नहीं 100 kg wheat खरीदने की जबकि इसकी intrinsic value क्या थी अब इसका मतलब यह हुआ कि जो copper coin है इसको over value कर दिया गया इसकी actual value 100 kg wheat खरीदने की नहीं है लेकिन इसे आप खरीद रहे हो क्योंकि राजा ने बोला है इसे कहा जाता है over value currency जबकि जो gold silver है इसको आपने under value कर दिया actual में gold silver की value बहुत ज़ादा है लेकिन आपने इसको under value कर दिया जबकि copper की actual value बहुत कम है आपने इसको over value कर दिया तो copper को कहा गया यहाँ पर bad currency और gold चिलो को कहा गया यहाँ पर good currency good money और उसको bad money आप ऐसे कह सकते हो तो धीरे-धीरे क्या होगा लोग क्या करेंगे? copper coin लेंगे, market में जाएंगे, उससे 100 kg wheat खरीदेंगे उस 100 kg wheat से gold coin खरीदेंगे, है न, ऐसे तो होगा, धीरे-धीरे क्योंकि copper coin सस्ता है, gold coin महेंगा है, तो आप सस्ते से महेंगा खरीद सकते हो और आम से तो लोग क्या करेंगे? धीरे-धीरे market से copper coin को खरीदने लगेंगे और उसके बदले में gold coin को purchase करने लगेंगे तो बैड मनी क्या होती है, धीरे-धीरे market में इसकी value down चली जाती है बैड मनी जाती है, अब राजा क्या करेंगे, उतर जो king बैठे हुए है वो देखेंगा, यह market में copper तो बहुत कम हो गया, तो copper को print करने लगेंगे copper coin को mint करने लगेंगे, print करने लगेंगे तो market में जैसे-जैसे copper आता रहेगा, पीछे से, प्रेस से, जो बनके आता रहता है copper coin, लोग क्या करते रहेंगे, copper की बज़ाए gold को purchase करने लगेंगे तो धीरे-धीरे क्या होता है, market में gold की value बहुत ज़दा बढ़ जाती है जो की over value होती है, हमारे example में क्या है copper, copper is a bad money, which is over valued और good money क्या है हमारे case में gold, which is under valued, gold की actual value बहुत ज़दा है लेकिन हम लोग इसको under value कर रहे हैं, ये थोड़ा को समझना पड़ेगा अब श्रिलंका वाले case में अब इसका example दे सकते हो, श्रिलंका ने क्या किया, श्रिलंका की सरकार ने, जो स्रिलंका रूपी था उसकी value को fix कर दिया, और ये कहा कि 200 जो स्रिलंका रूपी है, उसके बराबर में होगा 1 dollar कोई भी इनसान 1 dollar के बदले में 200 रूपी से जादा नहीं देगा, ये किस ने कहा, ये government ने कहा जबकि actually में 1 dollar की value स्रिलंका रूपी में वो जो है कम से कम 300 रूपे थी market value, सरकार ने कितना कहा 200 रूपे, market value कितनी है 300 रूपे अब हुआ क्या, जो श्रिलंका रूपी है वो bad currency में convert हो गया, obviously तो कि market में आपको 300 रूपे मिल रहे हैं, जो जिनके पास dollar था, वो 200 के बज़ाए 300 रूपे खरीदने लगे, और जिनके पास 300 रूपे थे, वो dollar खरीदने लगे, क्योंकि market में उसकी value जाता है, तो जो श्रिलंका रूपी जो है, धीरे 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 वो bad currency के अंदर invert होना शुरू हो गया, और dollar की demand इतनी जादा बढ़ गई, market के अंदर, कि dollar की value बहुत जादा चली गई, और धीरे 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 श्रिलंका रूपी की value बिल्कुल खतम होती चली गई, ऐसा जिमबाबे के अंदर उसकी local currency बिल्कुल खतम हो गई, जिमबाबे की, क्योंकि वहा कि सरकार ने अपने रूपी को over value कर दिया, और dollar को under value कर दिया, जिसकी वजए से dollar की actually जो कीमत थी, रूपी के comparison में बहुत जादा थी, लेकिन सरकार ने उसको कम कर दिया, इसे कहा जाता है, controlled way, जो fixed exchange rate, चाइना भी ऐसा करता है, चाइना ने अपनी currency को under value किया हुआ है, इसल कि dollar open market में float करता है, इसलिए dollar को good money कहा जाता है, इसलिए दुनिया भर में Chinese currency को उतना acceptance नहीं है, जितना American dollar को है, जो Chinese currency है, उसको under value किया गया है, चाइना के government के द्वारा, इसलिए तो चाइना की currency जो है वो इतनी stable नहीं है, उसको इतना भरोसा नहीं माना जाता है, तो ये प good money वो survive करती है, जैसे Sri Lankan currency का आप example दे सकते हो, Jimbabwe currency का आप example दे सकते हो, ठीक है, हलाकि मैंने आपको इसको gold और copper का example लेके बताया है, वो भी आप example देना चाहो तो दे सकते हो, तो Gresham money ये कहता है, तो Gresham ये कहता है, कि market उसको ना free रखिए, currency को ना free रखिए, जितनी demand होगी, और supply होगी, उसके हिसाब से वो अपने आपको stable कर लेगा, सरकार को demand supply की requirement नहीं होनी चाहिए, जिस currency के demand जाता होगी, definite risk की value भी जाता होगी, जिस currency के demand कम होगी, इसकी value अपने आप ही कम हो जाएगी, और उसके हिसाब से जो है, वो supply change होती रहेगी, ऐसा उन्होंने क currency के वे में दे सकते हो, जैसे रूपी है और डोलर है, रूपी और डोलर एक free floating exchange rate follow करता है, रूपी सरकार जादा, मतलब 99% cases में सरकार या RBI कभी भी रूपी को control नहीं करती है, वो demand और supply के हिसाब से अपने आप stable हो जाता है, over a period of time, कभी वो strong हो जाता है, कभी वो weak हो जाता है, क्योंकि government generally under value और over value कर देती है, अपनी currency को, तो यह थोड़ा सा आप यहां पर देख सकते हो, अब कुछ लोग कहते हैं कि जो है एक डोलर है, वो 83 रूपी के बराबर है, तो क्यों नहीं सरकार इसको change करती, अगर हम एक डोलर को माल लो 50 रूपी के बराबर कर भी देते ह हैं, तो यह क्या हो जाएगा, यह हम लोग रूपी को क्या कर रहे हैं, और डोलर को क्या कर रहे हैं, यह actually market rate थोड़ी नहीं है, हम लोग डोलर को actually under value कर रहे हैं, रूपी को over value कर रहे हैं, रूपी की actual value 50 रूपे है ही नहीं, उसकी actual 83 रूपी है, एक डोलर के बराबर, तो आ आपकी एकोनमी के लिए डेंजरस होती है और धीरे धीर अगर ऐसा सरकार करेगी तो मार्केट से रूपी की वैल्यू खतम हो जाएगी और डोलर जो है उसकी डिमांड बहुत ज़दा बढ़ जाएगी तो ये थोड़ा सा ग्रीशम लोग के बारे में इतना आइडिया आपके आपके लिए more than sufficient है आपको एकोनमी स्टो बनना नहीं है जनल स्टेडिस के प्रस्पेक्टिव से कितना हलका फुल का आइडिया आपके लिए more than sufficient है ठीक है जी चलो उसके लावा यह ठीक एक छोटा सार्टी को लोर भी था जो हम लोग शैदाद तो नहीं करेंगे ये चाइन कि economy down क्यों जा रही है इसके लिए एक बहुत बड़ा reason है वो है real estate चाइना की जो economy है उसके अंदर 25% से ज़्यादा जो share है वहां के real estate का है real estate मतलब जो infrastructure buildings वगरा का है housing basically आप उसकी बात कर रहे हो ठीक है लेकिन पिछले कुछ समय से चाइना में जो local वहां के जो लोग है Chinese व real estate की value काफी down हो गई तो सिती सी बाता जब real estate की value down हो गई तो GDP अपने आप डाउन चले गई एक तो factory यहां पे इनोंने यह बताया है दूसरा factory इनोंने यहां पे बताया है कि जो चाइना की zero covid policy थी उसको यहां पर responsible माना है zero covid policy के वज़े से चाइना की economy जो है वो ठप हो गई बंद हो गई बड़े बड़े lockdown वहां पर चले 10 दिन 15 दिन महीनी महीने का lockdown वहां पर चला जब zero covid policy open हुई या pandemic थोड़ा सा slow down हुआ ऐसी उमीद लगाए जा रही थी कि चाइना के अंदर demand बढ़ेगी लेकिन वो demand नहीं बढ़ी तो China मिस से में चल रही है deflation महंगाई से उल् कम हो रही है production कम होने का मतलब क्या हुआ कि employment कम हो रही है employment का मतलब क्या हो कि लोगों की purchasing power कम हो रही है तो एक चीज से बहुत सरी चीज़े लीड करती है तो एक तो reason यह है कि China की economy real estate कम हो रही है और जो pandemic के बाद economy open होनी चाहिए थी unfortunately नहीं होई है एक reason यहाँ पर यह है investment चा सबसे लेके आज तक चाइना की जो economy growth का सबसे बड़ा reason है वहाँ पर high level of investment चाइना की economy कभी भी domestic demand की वज़े से growth नहीं किया है वहाँ पर हमेशा investment related growth हुई है domestic demand related growth नहीं हुई है जैसे अगर अब अमेरिका की बात करें अमेरिका की GDP growth है यह उसकी जो economic power है वो इसलिए है क्यो 60% local consumption अगर चाइना की बात करें this is only 20% domestic demand की वज़े से 20% economy grow करती है 80% economy जो investment की वज़े से grow करती है और you know very well दुनिया भर में investment चाइना में कम हो गया इसका एक reason क्या है अमेरिका-चाइना trade war तो जब investment कभ हो हा तो overall GDP भी चाइना की down चली गई real estate वैसे down जा रहा है zero covid policy की वज़े से वैसे चीज़े हुई young population कम हो रही है बुजिर्गों की population बढ़ रही है तो young जो population है तो उनकी productivity भी कम हो रही है और यह सारे reason जो है वो मिला जुला के बात ऐसी है वह चाइना की जो GDP growth है जो कई decade से 8-10% की growth कर रही थी अचानक से वो 2% 3% पे आ गई है इसका definitely global implication भी बहुत जादा होगा क्योंकि चाइना की economy का मतलब यह है कि दुनिया की economy down जा रही है अगर आप पुरी दुनिया की GDP growth को दोखे तो that was around 2.6% जिसमें से चाइना का contribution कितना था 1.1% अकेले चाइना का contribution था तो चाइना की economy क्योंकि down चली जा रही ह इसका मतलब उसका contribution है वो और कितना हो जाएगा 0.5% यह थोड़ा से इस article अंदर बताया गया है बाकि इसमें और कुछ नहीं है पढ़ना जाओ था पढ़ सकते हो हलाकि major major चीजी मैंने आपके बता दी है बट यह कोशिश करेंगे कल टाइम मिलेगा तो इस article हम थोड़ा और इतना ही है thank you very much all the best चाहिए